हेलो गाइज, नमस्कार, प्रणाम, जोहार। कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही मस्त होंगे और बहुत ही बेहतरीन तैयारी के साथ आप लोग झारखंड सहायक आचार्य शिक्षक भर्ती परीक्षा 2024 की बेहतरीन तैयारी में एकदम जुट गए हैं, क्योंकि आप लोग सभी को पता है कि एग्जाम हमारा एक महीने के अंदर सब कुछ खत्म होने वाली है। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई, जितने भी लोग आप लोग जुड़े हुए हैं, एक बार जल्दी जल्दी से आप उन तमाम भाइयों को भी लिंक शेयर कर दो जो मेरे दोस्त तैयारी कर रहे होंगे बहुत ही बेहतरीन तैयारी के साथ। तो आज मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं प्रैक्टिस सेट नंबर मैथ का सिक्स। इससे पहले मैं पांच प्रैक्टिस सेट करवा रखा हूं। जिन भाइयों बहनों ने अभी तक वो प्रैक्टिस सेट नहीं देखा है, सबसे पहले चैनल पे जाइएगा, प्लेलिस्ट में जाकर वो पांच प्रैक्टिस सेट देख लेना, क्योंकि एक एक प्रैक्टिस सेट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज मैं लेकर आया हूं टॉप 25 क्वेश्चन, जिसमें ऐसे ऐसे क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आज की क्लास कर लेगा ना, समझ जाओ वो जब पेपर देने जाएगा तो पांच से सात क्वेश्चन डायरेक्टली आज की इस क्लास से देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए जल्दी जल्दी से एक बार सारे लोग लिंक को शेयर कर दीजिए। Yes, very good evening all of you guys, good evening, good evening, good evening. चलिए तो ना लेट करेंगे ना वेट करेंगे, क्लास में बने रहिएगा शुरू से अंत तक। क्लास अगर अच्छी लगी, समझ में अगर हर एक चीज आया है तो क्या कर देना, लाइक ठोक देना। चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो क्लास अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है, बेल आइकन पर भी क्लिक कर देना है। ये देखिए, चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का क्या है, एकदम बेहतरीन तरीके से। देखिए, मैंने आपको पिछले क्लास में बोला था कि पहला क्वेश्चन लेने से पहले मैं आपको हर एक दिन सिलेबस दिखाऊंगा, ताकि आपको लगे कि सर सिलेबस से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं पढ़ा रहे हैं। आपके सिलेबस को देखते हुए, आपके सिलेबस को देखते हुए मैं ये प्रैक्टिस सेट क्या करता हूं, बनाता हूं और फिर आपके लिए लेकर आता हूं। ठीक है, न भटकेंगे न भटकने देंगे, सीधे एकदम मुद्दे की बात करेंगे। तो चलिए लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है, देख कितना बेहतरीन क्वेश्चन है। लिखा है कि चौदह के प्रथम आठ गुणांकों का औसत क्या है। कितना निकालना है, चौदह के, चौदह के आठ गुणांक। तो इसको मान लेते हैं हम लोग x और इसको मान लेते हैं n, यानी x के n गुणांकों का क्या निकालना है, औसत। अगर x के n गुणांकों का औसत निकालना हो तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, x into n plus one और डिवाइड बाई टू, ये होता है तरीका। तो भाई ये चौदह है इंटू आठ है ना, प्लस वन और डिवाइड बाई क्या कर देना है, टू। तो ये टू से काट देंगे कितने बार में, सात बार में। तो ये हो जाएंगे सेवन इंटू एट और वन कितने हो जाएंगे, नाइन, नौ सत्ते तिरसठ। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होंगे। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएंगे, सी होंगे। अब बहुत सारे ऐसे मेरे भाई होंगे, बहुत सारे मेरे ऐसे साथी होंगे, वो क्या करेंगे, चौदह के प्रथम कितना बोला, आठ गुणांक। तो पहला गुणांक क्या होगा चौदह का, चौदह, दूसरा कितना हो जाएगा अट्ठाईस, तीसरा कितना होगा बयालीस, तीसरा कितना हो जाएगा, चौथा कितना होगा छप्पन, है ना, पांचवा हो जाएगा सत्तर, छठा हो जाएगा चौरासी, सातवां हो जाएगा नाइन्टी एट और जो आठवां हो जाएगा वो एक सौ बारह हो जाएगा। वो सबसे पहले कैसे करेगा, इस तरीका से लिखेगा। लिखने के बाद क्या करेगा, इन सबको जोड़ेगा। जोड़ने के बाद क्या करेगा, इन सबको पहले जोड़ेगा, फिर जो जोड़ने से आएगा उसको टोटल कितने गुणांक बोले थे, आठ, वो जोड़ कर आएगा उसको योग को क्या करेगा, आठ से डिवाइड करेगा, तब जाकर आंसर कितना आएगा, सिक्सटी थ्री। तो अगर इस प्रकार से आप बनाएंगे ना तो फिर समझ जाइए कि आप एक टीचर का एग्जाम नहीं निकाल पाएंगे। क्यों? क्योंकि एक टीचर बनने के लिए सबसे पहले कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकालनी पड़ती है और उस कंपटीशन के एग्जाम को निकालने के लिए कंपटीशन जैसा सोचना पड़ता है। ऐसे कौन सोचते हैं पता है, जो विद्यार्थी कभी कंपटीशन की तैयारी नहीं किया है। क्लियर है? तो आपको कैसे सोचना है, ऐसे, और लगाना है आग पानी में और बनाना है मैथ तूफानी में। अगर ये स्टाइल, अगर ये ट्रिक, अगर ये लॉजिक आपको पसंद आई है तो एक बार लाइक ठोकिए। चैनल पर पहली बार अगर आए हैं तो सबसे पहले Class को प्यार से देखिए, और अगर अच्छी Class लगे तब लास्ट में जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। अच्छी ना लगे तो नहीं करना मेरे दोस्त। Question number second, question number second में क्या बोला गया है कि यदि थ्री ए बराबर फोर बी बराबर फाइव सी हो तो बताइए ए बी सी का रेशियो क्या होगा। इतने बेहतरीन तरीका इसका बताऊंगा ना कि आपको देख के दिल खुश हो जाएगा, और अगर खुश हो जाएगा तो बस वही काम करते जाना है। देखिए क्या है, जब कभी भी इस प्रकार वेरिएबल आपस में बराबर रहे, जब कभी भी इस प्रकार वेरिएबल आपस में बराबर रहे तो कुछ नहीं करना है, तीन और ये जो पांच दिख गया और ये जो चार दिख गया, इसका एलसीएम निकालना, तो तीन चार पांच का जो एलसीएम होगा वो साठ आएगा। अब तीन का पहाड़ा कितने बार पढ़ोगे तो साठ आएगा, बीस, तो ये बीस हो गया। चार का पहाड़ा पंद्रह बार में, पांच का पहाड़ा बारह बार में, ये निकाल देना। यही जो निकल कर आएगा ना वही आएगा इसका रेशियो, यानी एबीसी का जब रेशियो निकालोगे तो आएगा मेरे दोस्त बीस पंद्रह बारह, बीस पंद्रह बारह, बीस पंद्रह बारह, ऑप्शन नंबर डी। देखो कितना बेहतरीन तरीका आपको रेशियो निकालने का सिखा दिया। दूसरा तरीका क्या है, इसको बनाने का दूसरा तरीका क्या है, हमें निकालना है ए बी और सी का क्या रेशियो। तो कुछ नहीं करिएगा, ए के साथ क्या लगा हुआ है तीन, तो तीन को उल्टा करके लिख दीजिए, उल्टा करके लिखने का मतलब एक बटा तीन। उसी तरीका से बी के साथ क्या लगा हुआ है चार, तो इसको उल्टा करके लिखेंगे तो क्या बोलेंगे एक बटा चार। सी के साथ क्या लगा हुआ है पांच, तो इसको उल्टा करके लिखेंगे तो लिखेंगे एक बटा पांच। और ये जो निकल के आया वो अनुपात निकल कर आया, लेकिन ये जो अनुपात निकल कर आई है वो कैसी अनुपात है, तो बोलोगे सर फ्रैक्शन में है। इस फ्रैक्शन को हटाना है तो हटाने के लिए क्या करना है, नीचे वाला कौन है, तीन है, चार है, पांच है, इन सब का क्या ले लीजिए एलसीएम, तीन चार पांच का एलसीएम होगा साठ, और साठ से सब में गुना कर देना है। तो भाई साठ से गुना कर रहे एक बटा तीन को तो आ जाएगा बीस, ठीक है ना। साठ से गुना करेंगे एक बटा चार को तो आ जाएगा पंद्रह, साठ से गुना करेंगे एक बटा पाँच को तो आ जाएगा बारह। तो फाइनली जो रेशियो निकल कर आएगा वो बारह बीस पंद्रह बारह, यानी आंसर क्या आएगा, यही आएगा। तो आपको इसमें से कोई एक तरीका से सोच कर चलना है। ये है कंपटीशन का तरीका, ये है कंपटीशन का तरीका मेरे जोहार साथी, है ना। एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय झारखंड, जोहार झारखंड। क्वेश्चन नंबर तीन, तीन नंबर क्वेश्चन में बोला गया है कि साइन थीटा का मान रूट टू कॉस थीटा है, तो भाई सेक थीटा का मान क्या है। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और बहुत ही लॉलीपॉप क्वेश्चन है। देखिए इसको कैसे बनाएंगे। हम लोग को साइन थीटा के बारे में पता है कि साइन थीटा बराबर दिया हुआ है रूट टू कॉस थीटा। अब कुछ नहीं करना है, हम लोगों को कुछ नहीं करना है, ये कॉस थीटा को इस साइड ले आएंगे, तो कॉस थीटा को जब इस साइड लेंगे तो ये हो जाएगा साइन थीटा और और अब बट्टे में क्या हो जाएंगे कॉस थीटा, और इधर हो जाएंगे रूट टू और इसके नीचे में कुछ नहीं तो वन है। अब देखिए साइन थीटा और कॉस थीटा का मान क्या होता है, टेन थीटा, तो ये टेन थीटा का मान हो गया रूट टू और ये क्या हो गया वन। टेन थीटा बराबर होता है पी बटे में बी, तो पी का मान कितना है रूट टू है और बी का मान कितना है वन है। तो मेरे दोस्त यहां पर ये ट्रिपलेट होता है, देखिए ट्रिपलेट काम करेगा। देखिए पी का मान रूट टू, अगर मैं ये थीटा मान लूं तो ये पी का मान रूट टू हो गया, ये वन हो गए। तो मेरे दोस्त ये कितना होगा, अगर ये वन है ये रूट टू है तो ये कितना होगा, क्लियर है, ये कितना होगा। तो ये निकालने के लिए क्या करेंगे, रूट टू का होल स्क्वायर प्लस वन का क्या कर देंगे होल स्क्वायर इक्वल टू, अगर ये ए है ये सी है तो ये निकल जाएगा ए सी का स्क्वायर। रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो दो, वन का स्क्वायर करेंगे वन, तो ये हो जाएगा ए सी का स्क्वायर। तो मेरे दोस्त दो प्लस तीन ये हो जाएगा तीन, है ना, इक्वल टू ए सी का स्क्वायर। तो ए सी का स्क्वायर, ए सी बराबर क्या हो जाएगा रूट अंडर तीन, तो ए सी बराबर हो जाएगा रूट अंडर तीन। और ए सी क्या है हमारा हाइपोटेनियस है, तो यहां से एच का मान निकल कर आ गया रूट का तीन, रूट का तीन। हालांकि इतना करने की कोई आवश्यकता नहीं है, अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस सेट, अगर आप रेगुलर मैथ पढ़ते हैं ना तो इतना करने की आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि ये पी है और ये बी है, तो रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो दो और वन का स्क्वायर करेंगे तो वन, तो दो और एक तीन, किसका एच का स्क्वायर का मान हो गया तीन, एच बराबर क्या होगा रूट थ्री। डायरेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको निकाल कर क्या, क्या, निकाल कर मैंने क्या कर दिया, दिखा दिया ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। चलिए अब हमें निकालना है सेक थीटा। अब हमें क्या निकालनी है सेक थीटा। तो सेक थीटा बराबर क्या होता है, सेक थीटा बराबर हो जाएगा, है ना, सेक थीटा बराबर होता है एच और बटे में बी, एच का मान है रूट थ्री और बी का मान है वन, तो आंसर हो जाएगा root three by one. Root three by one मतलब कि root three. Option number B will be the right answer. एक क्वेश्चन का जवाब तो ऐसे आ गया। दूसरा इस क्वेश्चन का जवाब निकालने का एक और तरीका था, एक और तरीका था क्या कि यहाँ पर थीटा का मान पुट कर दीजिए। यहाँ पर थीटा का मान जब पुट कीजिएगा ना तो पुट करके भी आप लोग बना सकते हैं। कॉस कितने डिग्री का मान यहाँ पर पुट करेंगे, है ना, ये थीटा का मान हम कितना ले लेंगे कि भाई ये दोनों साइड क्या हो जाए इक्वल, तो भाई उसी थीटा का मान यहाँ ले लेंगे फिर निकाल देंगे, आंसर हमारा क्या होगा आ जाएगा। तो इस प्रकार से भी इस क्वेश्चन को बना सकते थे। चलिए लेते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार में बोला गया है कि यदि सरल रेखाएं p x plus p sorry four x plus p y equal to सोलह तथा two x plus nine y equal to पंद्रह समांतर, समांतर का मतलब पैरेलल, ठीक है, तो हमें बताना है कि p का मान क्या होगा। देखिए दो रेखाएं समानांतर तब होती है जब a one by a two equal होना चाहिए b one by b two के लिए। अगर ऐसा है तो वो दोनों क्या होगी, समानांतर होगी। तो अब यहां से हम अगर कंपेयर करें, यहां से इससे, इससे अगर कंपेयर करें तो मेरे दोस्त ए वन का जो मान निकल कर आएगा वो चार निकल के आएगा, बी वन का जो मान निकल कर आएगा वो पी निकल के आएगा, और सी वन का जो मान निकल के आएगा वो माइनस का सोलह। उसी तरीका से अगर यहां से कंपेयर करें तो ए टू का जो मान निकल कर आया वो टू, बी टू का जो मान निकल कर आया वो नाइन, और सी टू का जो मान निकल के आया वो माइनस का पंद्रह। सी टू का मान क्या निकल के आएगा, माइनस का पंद्रह, ठीक है ना। आइए अब A one by A two, A one का मान कितना है चार, ए टू का मान कितना है टू, बी वन का मान कितना है पी, और बी टू का मान कितना है नाइन। बस अब देखिए दो से इसको दो बार में काट देंगे तो नौ गुना दो कितना हो जाएगा अठारह, तो पी का मान जो हो जाएंगे अठारह हो जाएंगे। पी का मान अठारह यानी option number C will be the right answer. तो ये आपको कंडीशन याद रखना होगा कि पैरेलल कब होता है, तो पैरेलल तब होती है जब A one by A two equal to B one by B two होते हैं, तो ये दोनों की दोनों जो लाइनें हैं वो एक दूसरे का पैरेलल होंगे, साथ ही साथ असंगत होंगे, है ना। कैसे होंगे, असंगत होंगे। ये भी चीजें आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपको पांच, क्वेश्चन नंबर पांच में क्या बोला गया है कि 750 रुपए को एबीसी में इस प्रकार बांटा जाता है कि A B five is to two, B C seven is to thirteen, तो बी को कितने मिलेंगे। 750 is divided among A, B and C in such a Way that A B equal A B A B is to B equal five is to two and B C is to two B C and B is to C equal to seven is to thirteen, how much will B get. तो बी को कितना मिलेगा? तो सबसे पहले मेरा काम क्या होगा, ए बी सी का रेशियो निकालना। अब देखिए आपको स्मार्ट तरीका सिखाते हैं। ए बी सी को रेशियो निकालने का सबसे सुंदर और सटीक तरीका क्या है। ए बी का रेशियो दे रखा है five is to two, B C का दे रखा है सेवन is to thirteen. हमें चाहिए ए बी सी का रेशियो। तो देखिए ए बी सी का रेशियो निकालने के लिए सबसे सटीक और सबसे बेहतरीन तरीका क्या है, देखिए इसके सामने खाली है ना तो इसी को डाल दीजिए, इसके सामने खाली है ना तो इसी को डाल दीजिए। अब गुना कर दीजिए, सीधा सीधा गुना कर दीजिए। दो को तेरह से गुना करो छब्बीस, दो को सात से गुना करो चौदह, दो सात को पांच से गुना करो पैंतीस। ये निकल गया एबीसी का क्या रेशियो, ठीक है ना, एबीसी का रेशियो। अब देखिए तो यानी ए के पास कितना है पैंतीस, बी के पास कितना है चौदह, सी के पास कितना है छब्बीस। तो भाई इन तीनों को कितना बांटा गया, इन तीनों में कितना बांटोगे कि ए को पैंतीस, बी को चौदह, सी को छब्बीस मिलेगा। तो भाई इसको जोड़ देते हैं, छब्बीस चौदह चालीस, चालीस से सत्तर यानी कि पचहत्तर। अगर हम इन तीनों के बीच पचहत्तर बांटेंगे तो ए को मिलेगा पैंतीस, बी को मिलेगा चौदह और सी को मिलेगा छब्बीस। लेकिन हम इन तीनों के बीच कितना बांट रहे हैं, सात सौ पचास। तो हम बोलेंगे सर पचहत्तर का जो वैल्यू है ना हमारे क्वेश्चन में दे रखा है सात सौ पचास, इसलिए सर एक का जो मान होगा ना वो सात सौ पचास बट्टे में पचहत्तर हो जाएगा और एक का मान निकल कर आएगा दस। अगर एक का मान दस है सर तो हमसे पूछा है बी को कितने मिलेंगे, तो बी का कितना है रेशियो में चौदह, बी का रेशियो में कितना है चौदह और एक का मान है दस, तो बी को मिलेंगे चौदह गुना दस और चौदह गुना दस का मतलब होता है एक सौ चालीस। क्लियर है, एक सौ चालीस यानी राइट आंसर क्या हो जाएंगे, option number D, option number D. ऐसे हम लोग ऑप्शन से भी ट्राई कर सकते थे। देखिए यहां पर बी का वैल्यू कितना है, तो बी का वैल्यू चौदह है। अब चौदह दो से कटता है और सात से कटता है, तो सात से कटने वाला ऑप्शन कौन है, सात से ये नहीं कटेगा, सात से काटेंगे तो सत्या इक्कीस बचा कितना चार पांच, ये भी नहीं सात से कटेगा, ये भी सात से नहीं कटेगा, तो सात से कटने वाला ऑप्शन सिर्फ डी था। तो ऑप्शन हिट भी लगा सकते हैं, लेकिन ऑप्शन हिट वही विद्यार्थी लगा सकता है जो एक स्टेप आगे सोच सकता है। ठीक है, चलिए तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग का दिमाग उतना फास्ट चले कि आप भी एक स्टेप नहीं दो दो स्टेप आगे सोच पाए। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि वर्तमान में एक माँ और बेटी की आयु का जो अनुपात है वो फाइव is to one है। वर्तमान में माँ और बेटी है और उनकी आयु का अनुपात फाइव is to one है। छह साल बाद यह अनुपात थ्री is to one हो जाएगा, तो बेटी की वर्तमान आयु क्या है? देखिए माँ, माँ का मतलब मदर और बेटी का मतलब डॉटर। भाई वर्तमान में देखा गया तो फाइव इज टू वन है अनुपात, और छह साल बाद, छह साल बाद देखा गया तो थ्री इज टू वन है अनुपात। तो हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि इन दोनों अनुपातों में कितने साल का अंतर है। आप बोलोगे सर छह साल का अंतर है, है ना, ये वर्तमान का और ये छह साल बाद का, इन दोनों अनुपातों में कितने का अंतर है, छह साल का। तो भाई एक एम माँ के उम्र में भी अंतर हो जाएगा छह साल का, उसी तरह से डॉटर का भी उम्र में अंतर हो जाएगा छह साल का। अब क्रॉस गुना कर देना है, फाइव को वन से गुना करेंगे तो फाइव, वन को थ्री से गुना करेंगे तो थ्री, तो फाइव और थ्री का अंतर निकाले तो कितना आ गया टू। अब कुछ ना, उसी प्रकार से तीन को छह से गुना किया अठारह, वन को एक का गुना किया तो छह, तो अठारह और छह का अंतर कितना हो गया बारह। तो हम क्या बोलेंगे कि दो का जो वैल्यू है ना सर वो बारह साल है, तो एक का वैल्यू कितना होगा, तो बोलोगे सर छह साल होगा। क्लियर है? तो भाई हमें किसका निकालना उम्र, हमें निकालना है बेटी का। तो बेटी का वर्तमान उम्र, बेटी का वर्तमान उम्र कितना है एक, और एक का वैल्यू कितना छह, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, है ना। तो इसको बोलते हैं क्रॉस मेथड। मैंने आपको एक दिन बताया था कि जितने भी लगभग लगभग एज का क्वेश्चन होते हैं, यानी कि उम्र में आधारित क्वेश्चन होते हैं, वो लगभग लगभग क्वेश्चन आप क्रॉस मेथड से बना सकते हैं। ठीक है, तो लगा दिया मैंने क्रॉस मेथड और उड़ा दिया इसको तूफानी में। क्वेश्चन नंबर सात लिखा है कि यदि एक गोले की त्रिज्या को 50% बढ़ा दिया जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। क्लियर है? उनके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। If the radius of a sphere is increased by 50% then how much percent will its area increase? तो उसके एरिया कितना प्रतिशत बढ़ जाएगी। यहां पर एक गोले की बात की गई है, तो आइए सबसे पहले हम लोग गोले की बात करते हैं। अब बताओ गोले की त्रिज्या बढ़ाई जा रही है तो बढ़ाने से पहले भी तो गोला होगा, त्रिज्या बढ़ाने से पहले भी तो उस गोले का कुछ ना कुछ तो त्रिज्या रही होगी, है ना। गोले के त्रिज्या को आप बढ़ा रहे हैं, मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि किसी भी चीज को बढ़ाते हैं या घटाते हैं तो बढ़ाने और घटाने से पहले भी तो कुछ ना कुछ रहती होगी, तो उसे हम लोग बोलते हैं शुरुआती वाला चीज, यानी इनिशियल। क्या बोलते हैं? इनिशियल। और ये बोलते हैं टुडे, यानी कि आज, यानी कि आज कितना है। तो मेरे दोस्त 50% बढ़ा दिया गया। 50% का मतलब होता है 50 बटे में 100, काटेंगे तो आता है एक बटे दो। यानी अगर शुरू में रेडियस दो था, अगर शुरू में रेडियस दो था तो आज क्या हुआ, आज एक बढ़ गया, तो आज की रेडियस कितनी हो गई, तीन हो गई। ये रेडियस का अनुपात निकल गया। किसकी अनुपात निकल गई, तो आप बोलोगे सर रेडियस का, ठीक है ना। अब हमें इसका जो अनुपात निकालना है वो क्षेत्रफल का। तो गोले का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, गोले का जो संपूर्ण सतह का क्षेत्रफल होता है वो होता है pi four pi R square.
फोर पाई आर स्क्वायर होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। अब देखिए यहाँ पर ये फोर पाई जो है ना वो कांस्टेंट है, इसलिए इसका कोई इस्तेमाल नहीं करेंगे। फोर पाई क्या है? कांस्टेंट है, इसलिए इसका कोई इस्तेमाल नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें जो आंसर देना है वो प्रतिशत में देना है। यही सब कॉन्सेप्ट है। अगर कभी भी जवाब आपसे प्रतिशत में मांगे, अगर कभी जवाब आपसे भिन्न में मांगे, अगर कभी जवाब आपसे प्रतिशत या अनुपात में मांगे, तो कांस्टेंट का कोई इस्तेमाल नहीं होता है। मैं ये पिछले पांच क्लास से बताते आ रहा हूं। तो यहां पर सिर्फ आर स्क्वायर का मान निकालना है। अगर हम लोग यहां पर एरिया निकालेंगे तो एरिया के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे आर स्क्वायर. तो भाई ये आर का मान है तो दो का स्क्वायर चार हो जाएंगे, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएंगे। तो जो एरिया है वो जो शुरू में देखिए कितना है चार, आज एरिया कितना है नौ, तो एरिया में कितनी बढ़ गई? तो आप बोलोगे सर शुरू में एरिया चार था और आज हो गया नौ, तो एरिया में बढ़ गया कितना पांच, तो ये पांच बढ़ गया। हम पूछते कहां से बढ़ता है? कोई भी चीज बढ़ता है या घटता है कहां से? अपनी शुरुआती जगह से। तो शुरुआत में एरिया कितना था चार, यानी चार से बढ़ गया। ठीक है, कितना परसेंट बढ़ा? परसेंट में चाहिए तो सौ से गुना कर दीजिए। तो चार से काटेंगे इसको तो ये पच्चीस बार में खत्म, पच्चीस गुना पांच होता है एक सौ पच्चीस परसेंट, यानी कि एरिया जो है ना वो एक सौ पच्चीस परसेंट बढ़ जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है? तो अगर किसी भी गोले के त्रिज्या में पचास प्रतिशत की वृद्धि होगी तो भाई उसकी एरिया में कितने की वृद्धि होगी? एक सौ पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि होगी। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में क्या बोला गया है कि यदि x माइनस टू जो है वो p x square minus x minus six का एक गुणनखंड है, यानी ये गुणनखंड है। अगर ये गुणनखंड है तो भाई अगर ये गुणनखंड है तो इसका मूल कितना आएगा? तो भाई मूल निकालने के लिए इसको जीरो के बराबर में रखना पड़ेगा। तो x का मान निकल के आया टू, x का मान टू निकल के आया। तो ये कौन सा बहुपद है? द्विघात बहुपद है। द्विघात बहुपद में एक शून्यक निकल कर आ गया कितना? टू। अब इस टू का वैल्यू इस पे पुट कर देंगे तो ये जो द्विघात बहुपद है वो क्या आ जाएगा? जीरो के बराबर में आ जाएगा। तो आइए, यानी कि अगर हम लोग p x square minus x minus six में x की मान को पुट कर देंगे तो ये जीरो हो जाएगा। यानी p और x का मान कितना है? टू, टू का square minus two minus six equal to ये कितने के बराबर हो जाएगा? जीरो के बराबर हो जाएंगे। तो ये हो जाएंगे four p square, four p minus कितने हो जाएंगे? आठ इक्वल टू जीरो। तो फोर पी बराबर हो जाएंगे आठ, इसीलिए p बराबर हो जाएंगे आठ बटे चार, और आठ बटे चार का मतलब होता है दो। तो राइट आंसर हो जाएंगे इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर दो। यानी p की जो वैल्यू निकल कर आएगी वो कितना निकल कर आएगा? कमेंट कीजिए कितना निकल कर आएगा, तो आप जवाब दीजिएगा सर टू निकल कर आएगा। ठीक है, नेक्स्ट सीधे लगाएंगे आग पानी में और बनाएंगे मत तूफानी में। कैसे? तूफानी में। अब बताइए Class कैसी लग रही है? Class अच्छी लग रही है कि नहीं? Class अच्छी लग रही है तो क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? लाइक ठोक देना चाहिए। अब यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है कि दो बिंदु है, एक बिंदु है जिसका कोऑर्डिनेट दिया है वन कॉमा माइनस थ्री, दूसरा बिंदु जो है उसका कोऑर्डिनेट दिया है फोर कॉमा माइनस सिक्स, और इन दोनों बिंदुओं के बीच का क्या निकालना है हमको? डिस्टेंस, है ना। क्लास टेंथ में पढ़े होंगे कोऑर्डिनेट में। तो एक बिंदु है वन कॉमा माइनस थ्री, दूसरा बिंदु है फोर कॉमा माइनस का सिक्स। अगर मैं इसको एक्स वन मान लूं, ये हो जाएगा मेरा वाई वन, ये हमारा एक्स टू और ये हमारा हो जाएगा वाई टू। तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर हम लोग डी ले ले तो डी बराबर क्या हो जाएगा? रूट अंडर, है ना, डी बराबर हो जाएगा root under x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। चलिए अब घटाइए, एक्स, एक्स टू का मान कितना है? चार, एक्स वन का मान वन, तो चार माइनस वन का whole square plus y two का मान, वाई टू का जो मान है वो कितना है? माइनस का सिक्स, और वाई वन का मान माइनस का तीन, तो माइनस का तीन और माइनस ये हो जाएगा प्लस का तीन, इसका प्लस, और इसका स्क्वायर कर देंगे, इसका स्क्वायर रूट कर देंगे तो डिस्टेंस निकल जाएगा। चार में से एक गया तीन, तीन का स्क्वायर हो गया नौ, छह में से तीन गया तो माइनस तीन, माइनस तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ, ये हो जाएंगे आपको root under eighteen. Root under eighteen का मतलब क्या हो गया? तीन तीन नौ दूना अठारह, यानी थ्री रूट टू। तो जो डिस्टेंस निकल कर आएगा वो थ्री रूट टू निकल कर आएगा। Option number B will be the right answer, option number B will be the right answer. ठीक है, चलिए कमेंट कीजिए, समझ में आ रहा है कि नहीं? समझ में आना चाहिए। चलिए लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये देखिए क्या लिखा हुआ है, दो गोलों के आयतनों का अनुपात इतना है। दो गोला है यानी कि दो स्फीयर है और इनके आयतन का अनुपात 125 इज टू आपको 27 है। इनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा? The ratio of volumes of two spheres is 125 and 27, then the ratio of its surface area, तो उसके सरफेस एरिया का भाई रेशियो क्या होगा? पहले ये बताइए, दो गोला है यानी ये स्फीयर वन है गया और ये स्फीयर टू हो गया, इन दोनों गोले का आयतन यानी कि वॉल्यूम अनुपात कितना है? 125 अनुपात आपको 27 है।
ये अनुपात है आयतन। गोले का आयतन बराबर क्या होता है? गोले के आयतन बराबर होता है four by three pi r cube. अब ये बताइए, जब गोले का आयतन निकाल रहे होंगे तो तो ये एक अनुपात है। गोले का आयतन का जब अनुपात निकाल रहे होंगे तो ये तो टर्म, ये जो टर्म है ना वो क्या है? कांस्टेंट है, तो इसका तो कोई इस्तेमाल नहीं होगा, इसका तो कोई इस्तेमाल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये कांस्टेंट है, है ना। तो ये कटतम, यानी आर क्यू का मान कितना हो गया? भी। तो भाई आर बराबर क्या हो जाएगा? इसलिए आर बराबर होगा क्यूब रूट किसका? भी का। तो भी का क्यूब रूट कर देना है, तो आर का मान निकालने के इसका क्यूब रूट करेंगे तो 125 का क्यूब रूट कर दीजिए, तो 125 का ये क्यूब रूट हो गया और ये हो जाएगा 27 का क्यूब रूट। तो भाई 125 का क्यूब रूट 5 हो गया और 27 का क्यूब रूट 3 हो गया। ये आ गया रेडियस का अनुपात। लेकिन हमें रेडियस का अनुपात नहीं चाहिए, हमें उसका एरिया का अनुपात चाहिए। तो मेरे दोस्त, हम लोग को पता है कि जो सरफेस एरिया होता है, टोटल सरफेस एरिया जो होती है वो होती है फोर पाई आर क्यू. अब देखिए एरिया का भी क्या चाहिए? अनुपात। तो यहाँ पर अनुपात निकाल रहे हैं तो कांस्टेंट टर्म का कोई इस्तेमाल नहीं होगा, तो सिर्फ हमें आर क्यू से, आर स्क्वायर से, यहाँ पर आर स्क्वायर होता है, आर स्क्वायर होता है, तो हमें आर स्क्वायर से काम चला लेना है। तो आर स्क्वायर यानी कि हमको टोटल सरफेस एरिया निकालना है, तो क्या करना है? आर का स्क्वायर, तो पांच का स्क्वायर पच्चीस और तीन का स्क्वायर नौ, आंसर हो जाएगा पच्चीस अनुपात नौ। जो इस कॉन्सेप्ट को समझ गया, समझ जाओ उसको अनुपात और प्रतिशत में इस टाइप के क्वेश्चन में कभी कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। तो उम्मीद करता हूं कि आपने भी इस चीज को समझा होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। समझा है कि नहीं? कमेंट करके बताइए तो सभी लोग, मजा आ रहा है कि नहीं? अब अगला क्वेश्चन आप लोग बनाइएगा और मैं जरा सा पानी पीकर आऊंगा। और क्वेश्चन भी कैसा है? लॉलीपॉप। बनाइए। चलिए, तो इस क्वेश्चन का जवाब तो बड़ा ही इजी है जी। ये सीधे दो लीनियर इक्वेशन दिया हुआ है, three x plus four y equal to क्या दिया हुआ है? टेन, और two x minus two y equal to दिया है टू। हमें एक्स वाई का मान निकालना है, तो किसी ना किसी वेरिएबल, यहां पर वेरिएबल के रूप में कौन है? एक्स और वाई। तो यहां पर क्या करना पड़ेगा? कोई एक वेरिएबल का जो कॉफिशिएंट है, जो गुणांक है, उसको सेम करना पड़ेगा। तो देखिए किसको सेम कर दीजिए? वाई वाले को, क्योंकि यहाँ चार है और यहाँ दो है, तो इसमें दो से गुना कर दीजिए। तो जैसे ही उसमें दो से गुना करोगे तो ये बन जाएगा दो, है ना, दो दूना चार एक्स माइनस का चार वाई और इक्वल टू हो जाएंगे चार। और नीचे वाला जो इक्वेशन है वो क्या है, थ्री एक्स, ये वाला जो इक्वेशन है वो क्या है, थ्री एक्स प्लस का four y equal to ten. अब इन दोनों इक्वेशन को जोड़ दीजिए, तो जोड़िएगा तो जो प्लस माइनस में रहेगा वो तो कट जाएगा, जैसे ये माइनस में ये प्लस में कटता, यहाँ पर जोड़िए तो ये सात एक्स हो जाएंगे, यहाँ जोड़िए तो चौदह हो जाएंगे। तो x का मान क्या निकल के आया, टू। अब x का मान टू कहाँ है, x का मान वन आंसर नहीं होगा, x का मान माइनस वन आंसर नहीं होगा, x का मान तीन हो माइनस नहीं आंसर होगा। आंसर कौन होगा, ऑप्शन नंबर ए। यानी कि यहां पर ये ऐसा क्वेश्चन है ना जिसमें बिना वाई के मान निकाले हुए, बिना वाई के मान निकाले हुए हम आंसर बता सकते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। ठीक है ना। हालांकि मैं आपको निकाल के दिखा देता हूं। अब इस x का मान को क्या कीजिए, इस पे पुट कर दीजिए, तो इस पे पुट करिए या फिर इस पे पुट कीजिए, आंसर आ जाएगा। तो चलो इस पे पुट करते हैं, x का मान कितना है टू, तो दो दूना चार, ये हो गया चार। ठीक है, ये चार जब इधर आएगा तो हो जाएगा माइनस चार, तो माइनस चार में प्लस चार गया तो माइनस का दो, तो माइनस का टू वाई और बराबर हो जाएगा माइनस का दो, तो माइनस माइनस खत्म और टू से ये टू खत्म, तो y बराबर कितना हो जाएगा वन। तो y बराबर वन और x बराबर two will be the right answer of this question. क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेंगे हम लोग बारह। लिखा है कि कॉसेक 90 डिग्री माइनस थीटा और कोस आपको क्या लिखा हुआ है 90 डिग्री माइनस थीटा का आंसर क्या होगा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना इस क्वेश्चन में। देखिए कॉसेक 90 डिग्री माइनस का थीटा है और कोस 90 डिग्री माइनस का थीटा है, तो ये कॉसेक जो है ना, ये कॉसेक जो है वो किस में चेंज हो जाएगा जी, तो कॉसेक चेंज हो जाता है सेक में, तो ये सेक थीटा हो गया, क्लियर है। और ये हो जाएगा, इसको चेंज करेंगे तो ये चेंज हो जाएगा हमारा साइन में, साइन थीटा में। अब सेक थीटा का मतलब होता है वन बाई कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा साइन थीटा ऊपर में आई है, और इसका मतलब होता है one by sec theta, one by cos theta, तो ये वन और बाई कॉस थीटा, तो ये फाइनली बन जाएगा टेन थीटा, है ना। ये क्या बन जाएगा टेन थीटा, यानी sine theta upon cos theta क्या होता है टेन थीटा। तो राइट आंसर हो जाएंगे option number D. Option number क्या हो जाएंगे डी। क्लियर है। कॉसेक 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है सेक थीटा और कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा। अब ये देखिए साइन थीटा का साइन थीटा रख दिए, सेक थीटा बराबर क्या लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस थीटा, और साइन बटा कॉस क्या होता है टेन थीटा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट।
क्वेश्चन नंबर लेंगे तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या बोला गया है कि यदि द्विघात समीकरण x square minus eight x plus five के मूल अल्फा एवं बीटा हो तो alpha square plus beta square का मान क्या होगा। देखिए सबसे पहले ये बताइए कि यहाँ पर जो हमारा इक्वेशन दिया हुआ हुआ एक्स स्क्वायर माइनस का एट एक्स प्लस का फाइव इक्वल टू ज़ीरो है। हमें यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा का मान निकालना है, तो अल्फा प्लस बीटा का मान होता है माइनस का बी अपॉन ए। यहाँ पर देखिए माइनस ये हो गया, बी का मान माइनस का आठ है और ए का मान कितना है वन, तो माइनस माइनस प्लस यानी कि आठ हो गया। अगर अल्फा इंटू बीटा का मान निकाल ले तो ये होता है सी बाई ए, सी का मान जो है वो पाँच है और ए का मान वन है, ये पाँच हो गया। अब हमें निकालना है अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा का स्क्वायर, तो इसका मतलब हो गया अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two into alpha into beta. तो अब यहां पर बताइए अल्फा और बीटा का कितना दे रखा आठ, आठ का स्क्वायर चौसठ माइनस टू इंटू पांच, तो चौसठ में से दस गया तो आंसर हो जाएगा फिफ्टी फोर। तो फाइनली जो इस क्वेश्चन का आंसर राइट आंसर होगा वो फिफ्टी फोर होगा और उम्मीद करते हैं ये भी कि आप लोग का भी आंसर फिफ्टी फोर होगा। ठीक है, चलिए लेते हैं क्वेश्चन नंबर अगला। Pdf कहाँ मिलेगा? Pdf यहां मिलेगा। क्या करना है? Pdf यहां मिलेगा। आपको टेलीग्राम में इसको सर्च कीजिए, टेलीग्राम में सर्च कीजिएगा तो आपको इस प्रकार का लोगो दिखाई देगा, बस क्लिक करके ज्वाइन कर जाना है, Pdf मिल जाएगी सारी। चलिए इस क्वेश्चन को लेते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही रंगदार वाला है। लिखा है कि एक वृत्त जिसकी त्रिज्या आठ सेंटीमीटर, कितनी सेंटीमीटर? आठ सेंटीमीटर, उसकी परिधि ए, परिधि पर ए बी सी डी चार बिंदु ऐसे हैं कि ए बी सी डी एक वर्ग है। देखिए एक, एक वृत्त ये रहा, इसके परिधि पर चार बिंदु ऐसा है कि ए बी सी डी क्या बन जाता है? वर्ग। ये देखिए एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है और एक यहाँ है। इन चारों रेखा को जब इस प्रकार से मिलाते हैं तो ये क्या बन जाता है जी? वर्ग बन जाता है। और वृत्त की जो त्रिज्या है वो आठ सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो देखिए ये सेंटर हो गया, सेंटर से ये क्या हो गया? परिधि, इसकी दूरी क्या कहलाती है? त्रिज्या, तो ये आठ हो गया। अब ये सेंटर है, ध्यान दीजिएगा, ये सेंटर है और ये क्या है? परिधि, इसकी बीच की त्रिज्या क्या होती है? त्रिज्या, तो ये भी आठ हो गया। तो यहां से यहां ये क्या हो गया? इस वर्ग का विकर्ण हो गया। तो वर्ग का विकर्ण बराबर क्या होता है? वर्ग का विकर्ण, वर्ग का विकर्ण, विकर्ण को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डायगोनल। वर्ग का विकर्ण बराबर होता है रूट टू इंटू भुजा, रूट टू इंटू क्या हो जाता है? भुजा। तो अगर वर्ग की भुजा, अगर वर्ग की भुजा को ए मान लेते हैं तो विकर्ण का फॉर्मूला क्या होगा? रूट टू इंटू ए होता है। अब विकर्ण आठ और आठ कितना हो गया? सोलह, है ना। वर्ग के विकर्ण क्या हो गया? सोलह।
ठीक है, तो ये 16 इक्वल टू दिया हुआ है रूट टू बाई ए, तो ए बराबर क्या हो जाएगा जी, तो ए बराबर हो जाएगा सोलह बट्टे रूट टू, ठीक है ना। तो हमें निकालना था इसका एरिया, एरिया बराबर होता है साइड का क्या, स्क्वायर, साइड हो गया सोलह बटे रूट टू। अब इसका क्या कर देना है, स्क्वायर कर देना है। सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन और रूट दो का स्क्वायर दो, तो इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ अट्ठाईस। तो मेरे दोस्त इसका जो राइट आंसर होंगे वो 128 सेंटीमीटर स्क्वायर होंगे राइट आंसर। क्लियर है ना ऐसे। अच्छा दूसरा बात है, दूसरा तरीका क्या है इसका निकालने का, जब कभी भी किसी भी वर्ग, देखिएगा ध्यान दीजिएगा, किसी भी वर्ग, किसी भी वर्ग का अगर विकर्ण पता हो और निकालना हो उसका एरिया, तो एरिया निकालने के लिए कुछ नहीं करना है, विकर्ण को क्या बोलते हैं, डायगोनल, बस डायगोनल का स्क्वायर करके आधा कर दीजिए। अब डायगोनल कितना है सोलह, तो बस सोलह का स्क्वायर करके आधा कर दीजिए, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन और बटे दो कितना हो जाएगा जी एक सौ अट्ठाईस। तो आप इस प्रकार से भी बना सकते हैं, है ना। आपको भुजा निकालने के लिए यानी साइड निकालने का कोई आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह में बोला गया है कि पांच सदस्यों की औसत आयु इक्कीस वर्ष है, पांच मेंबर है उसकी औसत आयु कितनी है इक्कीस वर्ष। कहता है यदि सबसे छोटे सदस्य की औसत आयु, सबसे छोटे सदस्य की औस-, सबसे छोटे सदस्य की आयु कितना है पांच, उस पांच मेंबर में से जो सबसे छोटका है उसका जो आयु है वो कितना है जी पांच वर्ष है। तो मेरे दोस्त पहले पांच सदस्यों का योग निकालिए। अगर मैं पांच सदस्य का, है ना, पांच सदस्यों का क्या निकाल ले योग, किसका योग, तो उम्र का। तो योग बराबर क्या होता है, योग बराबर होता है औसत गुना सदस्य, यहाँ पर औसत गुना संख्या, तो औसत कितना है इक्कीस, संख्या कितनी थी पांच, तो भाई उन पांचों की जो उम्रों का योग है वो कितना है एक सौ पांच है। लेकिन इस छोटका का उम्र कितना है पांच वर्ष, तो जिस समय छोटका का जन्म हो रहा होगा, जिस समय इस छोटका का क्या हो रहा होगा जन्म, उस समय परिवार का औसत कितना था, तो भाई पांच साल घट जाएगा सब में, तो भाई पांच साल सबसे क्या हो जाएगा घट जाएगा। तो भाई अभी कितना था इक्कीस, पांच साल पहले कितना होगा, तो पांच पांच साल घटा दो, तो भाई औसत में कमी कितने साल की हो जाएगी, औसत में कमी हो जाएगा पच्चीस साल की। यानी इस छोटके के समय, जन्म के समय, है ना, सबसे छोटे, सबसे छोटे, है ना, सदस्य के जन्म के सन, जम, जन्म के समय, जन्म के समय परिवार का अन्य परिवारों का योग, अन्य परिवारों का योग, अन्य परिवारों के उम्र का योग कितना होगा? उम्र का योग कितना होगा भाई? तो भाई सब पाँच पाँच साल छोटा हो जाएगा, तो 105 में से 25 घटा दीजिए तो कितने हो जाएंगे? 80। यानी उस छोटका को हटा दिया जाए तो भाई जिस समय छोटे बालक का जन्म हो रहा था, जिस समय छोटे बालक का जन्म हुआ था उस समय तो उसकी कोई उम्र नहीं थी, तो बाकी पांच में से तो बचा कितना था? चार। तो चार परिवार का उम्र का योग कितना था? 80। तो छोटे बच्चे के जन्म के समय, जो जन्म के समय परिवार की औसत आयु निकालना है तो उस समय परिवार का योग कितना था? 80। और परिवार कितने थे? चार। तो भाई कितने हो जाएंगे? तो 20 साल हो जाएंगे। तो परिवार की जो औसत उम्र होगी वो 20 साल होगी। राइट आंसर हो जाएगा डी। बस यही काम आपको करना है। पांच सदस्य हैं प्रेजेंट में, अभी अभी उनका औसत है 125। लेकिन आप ये सोचिए कि जो सबसे छोटे बच्चा है वो पांच साल का है, तो जिस समय वो जन्म हुआ, अब अगर वो अभी पांच साल का है तो जिस समय वो जन्मा होगा परिवार के सभी लोग पांच पांच साल छोटे हो जाएंगे, तो पांचों पांच पांच साल छोटे हो जाएंगे तो योग में कितना कम जाएगा? 25 साल। तो 25 साल अगर योग में घटा देते हैं तो योग बचती कितनी मेरी? 80। अब ये 80 जिस समय योग था उसमें छोटे बच्चे की उम्र कितना थी? जीरो साल। तो भाई ये जो 80 है वो कितने परिवारों का उम्रों का योग है? चार लोगों का। तो भाई उस समय औसत कितने होंगे परिवार का? तो भाई 20 होंगे। बस यही चीज तो समझना है। चलिए लेते हैं क्वेश्चन नंबर अगला, क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और ये प्रॉफिट एंड लॉस का है, अंक गणित का क्वेश्चन है और अंक गणित आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। लिखा है कि एक पंसारी पांच अंडे चार रुपया में खरीदता है और उनमें से चार अंडे पांच रुपया की दर से क्या कर देता है? बेच देता है। तो उसे हुई हानि अथवा लाभ की प्रतिशत ज्ञात कीजिए। इस क्वेश्चन में क्या निकालना है? प्रतिशत। कुछ भी नहीं करना है, एक तरफ लिख देना है रुपया और एक तरफ लिख देना है एग्स यानी कि अंडा। भाई पांच रुपया दिया, चार अंडा खरीदा, ये खरीदने का काम हुआ। लेकिन बेचते समय क्या करता है, कोई पांच रुपया देता है, कोई चार रुपया देता है, नहीं, बेचते समय पांच अंडे खरीदता है चार रुपया में, चार रुपया में पांच अंडा खरीद लिया और बेचते समय क्या करता है कि पांच रुपया में चार अंडा बेच देता है। बस यही तो दिया गया क्वेश्चन में। अब लाभ हानि निकालने का एकदम अनोखा तरीका बता रहा हूं, और ये तरीका अच्छा लगे तो ठोक देना है क्या, लाइक। अब देखिए कुछ नहीं करना, देखो मेरे दोस्त, देख लो देख लो देख लो भाई, चार को चार से गुना करो कितना आएगा, सोलह। इस पांच को पांच से गुना करो कितना आया, पच्चीस। यानी फाइनली आपने सोलह में खरीदा और बेचा कितने में, पच्चीस में। तो लाभ कितने का हो गया, नौ का। लाभ किस पे होता है, सीपी पे होता है। सीपी है कितना, सोलह। जवाब देना है परसेंट में तो सौ से गुना कर दो, तो ये निकल जाएगा प्रॉफिट की प्रतिशत। अब मेरे दोस्त चार से काटेंगे पच्चीस बार में, चार से काटेंगे चार बार, पच्चीस नंबर दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस और बटे में चार, चार से जब दो सौ पच्चीस को डिवाइड करोगे तो 56.25% आएगा। तो जो लाभ की दर है वो कितना है भाई, वो है पच्चीस छप्पन, छप्पन पूर्णांक एक बटा चार, छप्पन पूर्णांक एक बटा चार, ऑप्शन नंबर बी। इसको पूर्णांक में लिखोगे तो छप्पन पूर्णांक एक बटा चार आएगा। तो राइट आंसर हो जाएंगे इसका ऑप्शन नंबर बी। तो जब कभी भी इस टाइप के क्वेश्चन रहे, आपको लाभ हानि निकालना रहे, तो इस मेथड का यूज करो और उस क्वेश्चन को खत्म कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेंगे अगला। ये देखिए क्वेश्चन क्या है, लिखा हुआ है कोट बारह डिग्री, कोट अड़तीस डिग्री, कोट 52 डिग्री, कोट 60 डिग्री, कॉट 78 डिग्री, और ये सब किसमें है, गुना में है। तो मैंने आप लोग को पिछले क्लास में बताया था कि अगर कोट, सभी कोट किसमें हो, मल्टीप्लीकेशन में हो, यानी कि गुना में हो, और अगर एंगल जोड़ने से नब्बे हो जाए तो उसका मतलब एक होता है। तो देखिए सभी कोट किसमें है, गुना में। और यहां पर देखिए बारह डिग्री और अठहत्तर डिग्री, इन दोनों को जोड़िए तो कितना होता है, नब्बे, यानी इन दोनों का मतलब कितना हो गया, एक। अच्छा ये अड़तीस और ये बावन, इनको जोड़िए तो नब्बे, तो इन दोनों का मतलब कितना हो गया, एक। और कोट साठ डिग्री का मान कितना होता है भाई, कोट साठ डिग्री का मान कितना होता है, वन बाई रूट थ्री। कितना होता है, वन बाई रूट थ्री। तो इसको गुना कर दीजिए वन बाई रूट थ्री से, ठीक है। तो रूट थ्री से गुना करोगे तो फाइनली जो आंसर निकल कर आएगा वो वन बाई रूट थ्री निकल के आएगा, option number C. Option number C will be the right answer of this question, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह लिखा गया है कि एक ट्रेन बारह किलोमीटर की दूरी दस मिनट में तय करती है। दस मिनट में बारह किलोमीटर, सोच लीजिए दस मिनट, एकदम ध्यान देना, दस मिनट में बारह किलोमीटर। तो मेरे दोस्त साठ मिनट में चली गई दूरी कितना होगा? तो इसका कितना गुना है? छह गुना। तो ये भी छह से गुना हो जाएगा। तो साठ मिनट में चलेगा कितना? बहत्तर किलोमीटर। और साठ मिनट का मतलब कितना होता है? एक घंटा। एक घंटा यानी एक घंटा में बहत्तर किलोमीटर। और एक घंटा में चली गई दूरी को क्या बोलते हैं? स्पीड बोलते हैं। यानी स्पीड निकल कर आ गया बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। क्लियर है? स्पीड निकल कर हो गया। अब क्या बोला गया है, यदि यह खंभे को पार करने में सात सेकेंड का समय लेता है तो ट्रेन की लंबाई क्या है? देखिए खंभा कैसा होता है? खड़ा, और इसको हम लोग क्या कर रहे हैं? पार कर रहे हैं। तो इसको पार करते समय जो दूरी होगा ना, वो ट्रेन की क्या होगी? लंबाई। अब दूरी निकालना है तो दूरी बराबर क्या होगा? दूरी जो होगा वो ट्रेन की लंबाई होगी। तो भाई दूरी बराबर क्या होता है? Speed into time. स्पीड है बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। इस बहत्तर को मीटर पर सेकंड में चेंज कर दिए पांच बटे अठारह से गुना करके, और टाइमिंग दिया हुआ सात, टाइमिंग दिया हुआ सात, तो अठारह चौके बहत्तर, पांच चौके बीस, बीस सत्ते एक सौ चालीस, यानी वो ट्रेन की लंबाई एक सौ चालीस मीटर है। एक सौ चालीस metre option number B, option number B will be the right answer of this question. ठीक है, तो इस प्रकार से बनाना है और उड़ा देना है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं हम लोग उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में बोला गया है कि यदि किसी वृत्त की त्रिज्या के गुनी हो जाए तो पुराने और नए वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात कितना गुना होगा। अब अगर त्रिज्या पहले आर था, है ना, पहले की त्रिज्या कितनी थी? आर थी, लेकिन आज की त्रिज्या इसका के गुना हो गया, यानी आर के हो गया। तो भाई पूछा है कि क्षेत्रफल पे क्या अनुपात पड़ेगा। तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है? वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. तो मेरे दोस्त पाई क्या है? कांस्टेंट है, और पूछा जवाब अनुपात में, तो भाई पाई का कोई यूज नहीं होगा। तो ये तो रेडियस था, तो एरिया का अनुपात निकालने के लिए क्या करना होगा? आर का स्क्वायर, यानी रेडियस का स्क्वायर। तो इसका रेडियस आर था तो इसका एरिया हो जाएगा आर स्क्वायर, इसका रेडियस है आर के, तो इसका जो स्क्वायर होगा आर के स्क्वायर हो जाएगा। अब इसका अनुपात निकालना है तो आर से आर खत्म, तो एरिया का अनुपात जो हो जाएगा one is to K square हो जाएगा, वन is to K square, यानी option number C, option number C will be the right answer of this question. तो मेरे जो तरीका पकड़ लिया है ना, कांस्टेंट वाली, कांस्टेंट वाली तरीका को अगर समझ गए ना तो फिर बर्बाद है, मैथ को आप क्या कर दोगे? बर्बाद कर दोगे। क्वेश्चन नंबर बीस, बीस में लगा देंगे आग, आग लगा देंगे। कैसे? ऐसे देखो, लिखा कि सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्धगोले का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा। अर्धगोला पहले होता कैसे, आइए दिखाते। अर्धगोला ऐसा होता है, है ना, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है तो पहले इसका ये रेडियस हो गया।
और रेडियस कितना दे रखा है जी? सात। रेडियस कितना दे रखा है? सात दे रखा है। तो इसका जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा उसे हम लोग कर्व सरफेस एरिया बोलते हैं, और ये होता है आपको two pi r square, two pi r square होता है। तो मेरे दोस्त कुछ करना अब है, कुछ भी नहीं करना। पाई का मान बाईस बटे सात और आर का मान सात है, तो ये सात का क्या हो जाएगा? स्क्वायर। तो ये देखिए टू इंटू बाईस बटे में सात इंटू सात इंटू सात, तो सात से सात खत्म। मेरे दोस्त कितना आ गया? बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस गुने सात, सात चौका अट्ठाईस के आठ और सात चौके अट्ठाईस और दो तीस, यानी कि तीन सौ आठ centimetre square. Option number A will be the right answer. Option number क्या हो जाएंगे आंसर? ए राइट आंसर होगा। समझ में आया? लगाओगे ना पानी आग में। अब इसी तरीका से हमारे साथ जुड़े रहिए, डेली बेहतरीन बेहतरीन कॉन्सेप्ट आपको बताया करेंगे और आप आग क्या करोगे, पानी में लगाते रहना बिना पेट्रोल और डीजल के। क्वेश्चन अच्छा लगे, समझ में हर एक चीजें आए तो चैनल को क्या करते रहिए, एक बार लिंक को फॉरवर्ड कर दीजिए। देखिए ये क्वेश्चन कितने बेहतरीन है। देखा कि 6600 को दो भागों में इस प्रकार विभाजित करें ताकि पहले भाग पर तीन वर्षों के लिए प्रति वर्ष दस परसेंट की दर से प्राप्त साधारण ब्याज, दूसरे भाग पर चार वर्षों के लिए नौ परसेंट की दर से प्राप्त साधारण ब्याज क्या है, बराबर है। अब देखिए ब्याज बराबर है और हमको क्या करना है भाई, तो भाई हमें निकालना है दो भागों में किस प्रकार विभाजित करें, यानी दोनों भाग की क्या निकालना है, अमाउंट, कुछ भी नहीं करना है। देखिए हमें इस क्वेश्चन में यह पता चल गया कि सिंपल इंटरेस्ट क्या है, इक्वल है, इक्वल है, तो दोनों भाग हमको निकालना है। तो पहले भाग को अगर हम लोग P1 मान ले, दूसरे भाग को अगर P2 मान ले, तो इन दोनों भागों के जो प्रिंसिपल है, जो मूलधन है, उसका अनुपात कैसे निकालेंगे? इन दोनों भाग के प्रिंसिपल यानी कि मूलधन का अनुपात निकालने के लिए कुछ नहीं करना है, रेट और टाइम को गुना करके उल्टा कर देना है। इसका रेट और टाइमिंग को उसमें लिख दो, उसका रेट और टाइम को इसमें लिख दो। तो मेरे पहला का कितना है, तीन और दस, तो ये लिखा जाएगा तीन और दस दूसरा में। दूसरा में क्या है भाई, दूसरा में चार और नौ है, तो ये लिखा जाएगा पहला में। ये सबसे स्मार्ट तरीका है दोनों भागों के मूलधन का अनुपात निकालने का। अब देखो कुछ नहीं काटना, दो से काटे दो बार में, दो से काटे पांच बार में, तो ये हो जाएगा नौ दूना अठारह और तीन पचे पंद्रह, यानी पहले भाग पर कितना कर्ज लगाया गया है अठारह, दूसरे भाग पर कितना कर्ज लगाया गया है पंद्रह, तो उसके पास टोटल था कितना अठारह पंद्रह तैतीस, लेकिन रियल में जो उसके पास है वो छह हजार छह सौ है। तो तैतीस का वैल्यू अगर छह हजार छह सौ है तो तैतीस दूना छियासठ, यानी एक का वैल्यू कितना है दो सौ। अगर एक का वैल्यू दो सौ है तो पहले भाग पे अठारह लगा रहे हैं, तो भाई अठारह का मान कितना होगा तीन हजार छह सौ, तो पहले भाग पर तीन हजार छह सौ रुपया लगाया गया।
दूसरे भाग का वैल्यू कितना है? पंद्रह, तो पंद्रह का वैल्यू कितना हो जाएगा? तीन हजार। तो भाई दोनों जो भाग होगा, एक होगा छत्तीस सौ, दूसरा होगा तीन हजार, एक होगा छत्तीस सौ, दूसरा होगा तीन हजार। Option number A will be the right answer. Option number A क्या हो जाएगा? एकदम करेक्ट आंसर होंगे, बहुत ही लाजवाब आंसर होंगे। बहुत बढ़िया, आप लोग का कमेंट बहुत बढ़िया आ रहा है, आप लोग भी दनादन आंसर दिया कीजिए। क्वेश्चन नंबर बाईस लिखा है कि एक निश्चित राशि चक्रवृद्धि ब्याज के किसी दर पर दो वर्षों में चौबीस सौ बीस रुपया और तीन वर्षों में छब्बीस सौ बासठ रुपया हो जाती है। ब्याज का आंकलन वार्षिक आधार पर किया गया था, तो राशि और वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। यानी हमें मूलधन भी, राशि, राशि का मतलब मूलधन और दर यानी कि रेट, दोनों निकालना है। दो वर्ष में पैसा चौबीस सौ बीस रुपया हो जाता है। देखिए हम ये पैसा इन्वेस्ट किए, मेरे पास पी रुपया था, मेरे पास कितना था? पी रुपया। हमने इसको कहीं पर लगा दिया, किस पे लगा दिया जी? तो चक्रवृद्धि ब्याज पे लगा दिया। ये पैसा क्या देखे कि ये पैसा जो पी रुपया था वो दो वर्ष में हो गया चौबीस सौ बीस रुपया। टाइम दो साल लगा और ये दो साल में जो पैसा है वो चौबीस सौ बीस रुपया हो गया। लेकिन यही पैसा को अगर हम लोग दो की जगह तीन साल छोड़ देते तो ये पैसा तीन साल में जो है वो कितना हो गया है? छब्बीस सौ बासठ रुपया। तो मेरे प्यारे मित्र ये बताओ कि ये पैसा दो साल का है, दो साल में इतना हो गया, यानी ये दो साल का क्या है अमाउंट, और ये तीन साल में इतना हो गया, ये तीन साल का क्या है अमाउंट। तो मेरे दोस्त ये तीन साल का, ये दो साल का अमाउंट और ये तीन साल का अमाउंट, इन दोनों पैसों में अगर समय का अंतर देखा जाए तो एक साल है, और रुपया में अगर अंतर देखा जाए तो भाई दो सौ बयालीस रुपया है। इसका मतलब है कि जो भी पैसा हम लगाए हैं उस पर हमें एक साल का जो इंटरेस्ट है वो दो सौ बयालीस रुपया मिल रहा है। क्लियर है? तो आप लोग ये भी बात आप लोग को पता है कि दूसरा साल का जो अमाउंट है वो तीसरा साल का प्रिंसिपल बन जाता है। तो ये जो अमाउंट है वो तीसरे साल के लिए प्रिंसिपल होगा। तो अगर ये प्रिंसिपल है और ये अमाउंट है तो ब्याज एक साल का कितना हो गया? दो सौ बयालीस रुपया। अब एक साल का ब्याज दो सौ बयालीस रुपया है तो एक साल का अगर सिंपल इंटरेस्ट भी निकालेंगे तो दो सौ बयालीस से आएगा, एक साल का कंपाउंड इंटरेस्ट निकालेंगे तो दो सौ बयालीस से आएगा। तो ये जो दो सौ बयालीस है वो एक साल का ब्याज है, कितने रुपया पर भी है? तो ये है चौबीस सौ बीस रुपया पर। चौबीस सौ बीस रुपया का एक साल का ब्याज कितना है? दो सौ बयालीस रुपया है। तो भाई ब्याज का रेट कितना होगा? रेट निकालने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कीजिए, दो सौ बयालीस से दो सौ बयालीस खत्म, जीरो से ये जीरो खत्म, यानी आर का मान आ जाएगा दस परसेंट। आर का मान दस परसेंट, आर का मान बारह परसेंट गलत हो गया, आर का मान पंद्रह परसेंट गलत हो गया, आर का मान पांच परसेंट गलत हो गया। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, है ना। बिना मूलधन निकाले हुए हम बता सकते हैं कि राइट आंसर बी होगा, लेकिन आपको मूलधन निकाल के दिखाते हैं। आइए अब ये बताइए कि मेरे दोस्त ये दो साल का क्या है भाई, ये दो साल का हमारा क्या है, ये दो साल का अमाउंट है। अब बताओ अगर रेट दस परसेंट है तो भाई ये प्रिंसिपल है और ये अमाउंट है, दस परसेंट रेट है ना, दस परसेंट का मतलब कितना होगा, दस परसेंट का मतलब हो गया एक बटा दस, यानी कि मूलधन अगर दस है तो पहला साल का अमाउंट कितना होगा, ग्यारह होगा। और यहाँ पर कितने सालों का है, दो साल का, तो इसी चीज को दो बार लिख दो और आपस में गुना कर दो, भाई ये कितना हो गया सौ, ये कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस, यानी अगर मूलधन सौ रुपया होगा तो दो साल में कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस, लेकिन दो साल में हो कितना गया है भाई दो हजार चार सौ बीस, तो एक सौ इक्कीस का वैल्यू अगर दो हजार चार सौ बीस है यानी कि एक का मान कितना आ गया, एक का मान आ गया बीस। अगर एक का मान बीस है तो सौ का मान कितना होगा, बीस गुना सौ, बीस गुना सौ का मतलब होता है दो हजार। तो हम लोग क्या कहिए, मूलधन भी निकाल कर रख दिए। तो ये सब तरीका आपको सीखना है, समझना है। और अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो मैं ये भी समझता हूं कि आपको ये सब तरीका पक्का पता होगा, और नहीं है तो मैं तो सिखा ही दिया। क्वेश्चन नंबर तेईस, उसको निकालने का और भी तरीका है, प्रिंसिपल यानी कि मूलधन निकालने का और भी तरीका है, सक्सेसिव मेथड भी लगा सकते हो परसेंटेज से। यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है, यदि किसी त्रिभुज का परिमाप 28 सेंटीमीटर है और उसकी अंतःवृत्त की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो अब बताओ परिमाप अगर 28 दिया हुआ है, अंतःवृत्त की त्रिज्या को हम लोग इन रेडियस बोलते हैं, इन रेडियस का मान 3.5 है, तो हम लोग को निकालना है एरिया। एरिया बराबर होता है आर इंटू एस, जहां एस क्या है, अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप क्या होता है, तो भाई परिमाप का आधा होता है, तो ये आर हो गया और अर्ध परिमाप क्या होगा, परिमाप का आधा हो जाएगा। तो आर का मान हो गया तीन दशमलव पांच और इंटू परिमाप हो गया अट्ठाईस और ये अट्ठाईस का आधा, ये तीन दशमलव पांच को हम लोग लिख सकते हैं सात बटा दो और ये हो जाएगा अट्ठाईस बटा दो। तो मेरे दोस्त दो दूना चार, चार से काटेंगे सात बार में, सात गुना सात कितना हो जाएगा उनचास। तो एरिया निकल कर आ गया उनचास centimetre square. Option number A, option number A will be the right answer of this question. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेते हैं हम लोग ट्वेंटी फोर। ये देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, लिखा है कि आठ सेंटीमीटर लंबाई के एक जीवा केंद्र, जीवा केंद्र पर साठ डिग्री का कोण बनाती है, वृत्त की त्रिज्या का मान ज्ञात कीजिए। बताइए तो कितना बढ़िया क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को तो आग लगाना चाहिए हम लोग को। देखिए ये हमारा सेंटर हो गया, आठ सेंटीमीटर लंबाई की एक जीवा, ये जीवा की लंबाई आठ सेंटीमीटर है और ये वृत्त के जो केंद्र है ना उस पर साठ डिग्री का कोण बनाती है। ठीक है ना, तो हमसे पूछा वृत्त का त्रिज्या का मान ज्ञात करिए, हमको इस वृत्त का क्या निकालना है, रेडियस। तो अब बताइए कैसे निकालेंगे।
है ना, वृत्त का क्या निकालना है, रेडियस। तो अब कैसे निकालेंगे आप ये बताओ। अगर मैं यहां पे वृत्त के केंद्र से, आपको पता है ना ये वाला जो लाइन है और ये वाला जो लाइन है, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो ये दोनों भुजा क्या है, बराबर है। और अगर मैं यहां से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दूं तो ये जो होगा ना, इस कोण को दो बराबर भागों में बांट देगा, ठीक है। तो ये हो जाएंगे तीस। अब ये तीस है, ये नब्बे, तो ये कितने हो जाएंगे, साठ, ये साठ हो जाएंगे। और ये जो लंबाई है, ये जो मैंने सेंटर से, मैं जो वृत्त के केंद्र से जो रेखा खींचा हूं इस जीवा पे, है ना, अगर नाम रख दो इसका एडी, तो एडी जो है ना इस जीवा को दो बराबर भागों में बांट देगा। तो अगर ये आठ है, अगर ये आठ है तो यहां से यहां की दूरी कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। अब बताओ तीस साठ नब्बे, ये तीस हो गए, ये साठ हो गए और ये नब्बे हो गया। तो तीस साठ नब्बे के केस में जो भुजाओं का अनुपात होता है वो क्या होता है, तीस के सामने एक होता है, नब्बे के सामने दो होता है और साठ के सामने रूट थ्री होता है। तो ये जो चार सेंटीमीटर है वो तीस के सामने है, तीस के सामने कितना होता है, एक, यानी कि एक का वैल्यू कितना दिया हुआ है, चार। हमें निकालना है त्रिज्या, त्रिज्या का मतलब नब्बे के सामने का निकालना है, तो नब्बे के सामने कितना होता है, दो, तो दो का वैल्यू कितना हो जाएगा, दो गुना चार यानी कि आठ। तो त्रिज्या जो निकल कर आएगी वो आठ निकल कर आएगी। इसका मतलब क्या है, ये आठ अगर त्रिज्या है, इसका मतलब ये हुआ कि ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, यानी कि समबाहु त्रिभुज है। तो ये सारी कॉन्सेप्ट आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट है। अब ये क्वेश्चन नंबर पच्चीस बहुत ही अनोखा क्वेश्चन है और आप लोगों में से जिनको आता है वो बना के फटाक से आंसर बताइए। X plus one by x का मान फोर है, तो हमसे पूछा है x to the power four plus one by x to the power four का मान क्या होगा। इसके लिए मैं आपको कॉन्सेप्ट बताता हूं। अगर कभी भी ऐसा आपको एग्जाम में मिलता है x plus one by x का मान मान लो p दिया हुआ है, आपको पूछ दिया ऐसे कि x square plus one by x square का मान क्या होगा, तो आप यहां पर क्या देख रहे हो, पावर दो से गुना हो रहा है। तो जब भी पावर दो से गुना होगा ना, मैं जो बताने वाला हूं ये कॉन्सेप्ट काम करेगा। जब भी पावर डबल होगा ये कॉन्सेप्ट काम करेगा। यानी इसका आंसर निकालने के लिए क्या करना है, ये जो p है ना इसको क्या कर देना है, स्क्वायर कर देना है और फिर माइनस कर, कर देना है, टू कर देना है। अगर मान इसका चार होता तो इसका होता चार का स्क्वायर सोलह माइनस टू यानी कि चौदह आंसर होता, ठीक है ना। अब अगर अगर ऐसा होता x to the power four plus one by x to the power four होता तो क्या देख रहे हैं, दो दूना चार, यहां पर पावर डबल हो रहा है, तो क्या करेंगे, इसका वैल्यू जो भी है इसका स्क्वायर करके माइनस का दो कर देंगे। तो चार का स्क्वायर कितना हो गया, चार का स्क्वायर चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे माइनस टू, यानी आंसर कितना होता है एक सौ चौरानवे। ये मैंने समझाया है, समझ गए होंगे। अब हम इसका आंसर निकाल के दिखाते हैं। देखिए तो भाई वही तो एग्जाम्पल लिए हैं, x plus one by x का मान अगर चार है तो x to the power four plus one by x to the power four का मान कितना होगा, एक सौ चौरानवे होगा। वही चीज मैंने मान भी लिया था। चलो ये तो मेरे लिए समय की बचत हो गई। तो राइट आंसर होगा एक सौ चौरानवे। अब कमेंट करके बताइए कि आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी। अगर क्लास अच्छी लगी है तो भाई क्या करना है, तो भाई एक बार लाइक ठोकनी है, और अगर हर एक चीज आपने बढ़िया से और बेहतरीन तरीके से समझा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, बेल आइकन पर भी क्लिक कर देना ताकि आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन समय से मिल जाए। ठीक है, thank you guys, good night. हाँ, लेकिन एक कमेंट करके बताओ कि आप लोगों को, आप लोगों ने कितने क्वेश्चन का जवाब एकदम सही सही एक्यूरेट दिया है। कमेंट करके जल्दी से बताइए, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि कितने क्वेश्चन का जवाब आपने सही सही और एक्यूरेट दिया है। ठीक है, चलिए, thank you, bye bye, good night.